तो हेलो भाई, राम राम, कैसे हो आप सभी लोग? भाई आज आपकी इस वीडियो में मैं लेके आ गया हूँ आपके सामने hyundai creta का सेकंड वेरिएंट। मतलब एक तो बेस वेरिएंट होता है, उसके ऊपर ये वाला वेरिएंट है ई एक्स एंड डीजल में ये गाड़ी है। अभी रिसेंटली बोट गाड़ी है, दो तीन तीन महीने मैक्सिमम इस गाड़ी को ख़रीदे हुए हुए हैं। और जैसे कि देख सकते हो आप, डार्क कलर में है, ब्लैक कलर में है, जो कि काफ़ी प्रीमियम एंड काफ़ी क्लासी देखने में ज़रूर लगती है। अब हमारे साथ में यहाँ पर इस गाड़ी के ओनर है सचिन भाई, एंड उनके साथ में हम सारी चीज़ें आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। सचिन भाई को मैं सबसे पहले बुलाता हूँ। तो सचिन भाई कैसे हो?
बस बढ़िया सब।
तो सबसे पहले सचिन भैया पूछते हैं कि ब्लैक कलर आपने क्यों लिया?
ब्लैक कलर क्योंकि ट्रेंडिंग में चल रहा था ये कलर, इसके अलावा हाँ वाइट हमारे पास पहले दो तीन गाड़ियाँ रह चुकी है, इसलिए हमें ब्लैक कलर इस बार हमने सोचा कि ब्लैक कलर लेंगे गाड़ी का।
हम्म। और प्यारा भी सबसे ज़्यादा ब्लैक कलर ही लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस प्यारे कलर की वजह से कितना वेट करना पड़ा है आपको ये बताओ?
सच में कहूँ तो छः महीने करना पड़ा है।
छः महीने।
बिल्कुल।
तो सिक्स मंथ तो आपको मिल गई गाड़ी, वरना बहुत से लोग हैं जिनको आठ महीने, नौ महीने, दस दस महीने।
हाँ। अब ज़्यादा वेटिंग हो रही है गाड़ी की, नौ नौ महीने वेटिंग बढ़ा दी गई है।
अब बहुत ज़्यादा
बेसिकली सबसे ज़्यादा वेटिंग बेस मॉडल पे ज़्यादा है।
बेस मॉडल पे सबसे, क्योंकि ज़्यादातर लोग आफ्टर मार्केट काम करवाने में फिर, क्योंकि hyundai के साथ में अभी क्या हो रहा है ना कि जो है कॉस्ट कटिंग होती जा रही है, फीचर्स को हटाए जा रहे हैं बेस वाले मॉडल में से, नीचे वाले मॉडल से ऊपर वाले मॉडल में शिफ्ट कर दिया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो सचिन भाई आपने कब, कितने टाइम पहले ये गाड़ी ली?
मैंने ये पंद्रह सितंबर 2021 को गाड़ी ली है।
तो कितने में ली थी आपने ये?
ये गाड़ी मुझे पड़ी थी चौदह चालीस की गाड़ी थी। इसके अलावा एलोविल अलग था, ये पंद्रह से ऊपर की पड़ गई थी, पचपन हज़ार का एलोविल था
हम्म हम्म अच्छा, पंद्रह से ऊपर की पड़ गई।
यहाँ पर।
और कहाँ से ली थी आपने ये गाड़ी?
ये गाड़ी मैंने राजस्थान उदयपुर से ली थी।
हम्म उदयपुर से बहुत दूर से ली आपने?
हाँ, यहाँ यहाँ के शोरूम और वहाँ झालावाड़ शोरूम और उदयपुर शोरूम में पच्चीस हज़ार का डिफरेंस।
अच्छा, पच्चीस हज़ार रुपये का प्राइस डिफरेंस जो है सचिन भाई को मिला, तो आपने वहाँ से परचेज़ करी।
हाँ, और वहाँ से हमारे कुछ मिलने वालों ने तीन चार गाड़ियाँ उठा ली थी, तो उनका भी फ़ायदा हमें मिला।
थोड़ा जान पहचान भी थी तो उस चीज़ का फ़ायदा।
हाँ बिल्कुल।
तो ये गाड़ी खरीदने से पहले आपके मन में मतलब उस टाइम पे और ऑप्शंस भी हैं?
किया की टेस्ट ड्राइव भी ली हमने, हैरियर की भी ली, इसके अलावा एक X U V three hundred थी महिंद्रा की, उसकी भी ली हमने, बट creta जैसी गाड़ी नहीं लगी।
हम्म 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 नहीं लगी। <laughs> और इस चीज़ का कुछ खास रीज़न, मतलब अगर बात करें सेल्टोस से कंपेयर करके तो
सेल्टोस से मुझे बेटर ये लगी चलाने में।
चलाने में, क्योंकि इंजन तो लगभग सेम ही मिलता है दोनों में।
बिल्कुल बिल्कुल सेम ही मिलता है, लेकिन मार्केट इसका है अभी हाल फ़िलहाल में।
हम्म
किया अभी तीन या चार साल हुए होंगे उस कंपनी को आए हुए, इसलिए अभी लोग बाग सिटी में तो फिर भी भरोसा कर लेते हैं, अभी गांव विलेज वगैरह में जल्दी भरोसा नहीं करते हैं इस गाड़ी पे जो किया आई है अभी।
हम्म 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 हम्म
अभी वो भी creta ही लेने की सोचते हैं।
हम्म
और इसके अलावा मुझे इसमें ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छा लगा, बोलेरो से अच्छा है इसका।
हम्म हम्म हम्म
और मेरे पास स्विफ्ट भी है, लेकिन उसका ग्राउंड क्लियरेंस कम था, मेरा ज़्यादातर गांव वगैरह में जाना होता था, इस वजह से मुझे ग्राउंड क्लियरेंस वाली गाड़ी चाहिए थी, ऊंची गाड़ी।
हम्म
और
तो ऊंची गाड़ी आपके हिसाब से ग्राउंड क्लियरेंस भी जस्टिफाइड है, सारी चीज़ें इनफ है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
एंड आपने लगभग fifty five thousand rupees extra pay कर रहे हैं इन Alloy Wheels के।
बिल्कुल। और यूँ तो एलॉय व्हील सत्तर पचहत्तर हज़ार के पड़ते हैं यूँ, लेकिन हमारा टायर भी कटा ना, वो जो सोलह इंच का आता है इसमें वो वाला, फिर इसलिए पचपन हज़ार के पड़े हैं।
हम्म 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 हम्म। तो वो आर सेवेंटीन इंचज़ के टायर्स मिलते हैं आपको और
हाँ, इसका एलॉय व्हील केवल बत्तीस हज़ार का है और टायर अलग है सत्रह हज़ार।
बत्तीस हज़ार रुपये टायर अलग है। तो जैसे आपने जो चीज़ सोच के ये गाड़ी ली थी और जितना आपको वेट करते हुए वक्त हो गया था, अभी आपने गाड़ी कितने किलोमीटर चलाई है?
ये गाड़ी दो हज़ार कुछ किलोमीटर चल चुकी है अभी तक।
हम्म बिल्कुल नई गाड़ी है।
हाँ बिल्कुल। और जब हाईवे वगैरह पे चलती है जब तो बहुत रफ चलती है, बहुत शानदार चलती है।
हम्म
सिटी में तो ऐसे ही है, बार बार ब्रेक गियर बदलो, वो वाली कंडीशन रहती है।
हम्म। तो आपका जो पर्पज़ था गाड़ी लेने का, जिस चीज़ के लिए आपने पंद्रह लाख रुपए लगाए हैं, वो फुलफिल हुआ है यहाँ पे?
हम्म, हम्म, बिल्कुल पूरे वसूल हुए हैं।
पूरे वसूल हुए हैं।
हाँ, और होते रहेंगे और वसूल।
तो बिल्कुल जो है हमारे सचिन, बिल्कुल जो हमारे सचिन गुजर भाई है, बिल्कुल फुल सेटिस्फाइड लग रहे हैं हमें गाड़ी से।
हाँ बिल्कुल।
तो कोई ऐसी चीज़ भी तो होगी जो आपको नेगेटिव लगती होगी इस गाड़ी में?
इस गाड़ी में मुझे नेगेटिविटी तो कुछ भी नहीं लगती है, बट इसका जो बैक वाला जो है वो वो थोड़ा अजीब सा लगता है, हर creta का ही लगता है, लेकिन
बैक पोर्शन कौन सा, आप इसकी बात कर रहे हैं?
हाँ
अच्छा अच्छा, ये आपको थोड़ा सा अलग लगता है, मतलब ये थोड़ा
हाँ, लेकिन पूरी गाड़ी एक नंबर है।
हम्म
पीछे का स्विफ्ट का भी शुरू शुरू में आया था जब, वो भी अच्छा नहीं लगता था, बट स्विफ्ट भी ली हमने, होता है, कोई बात नहीं ऐसा।
हम्म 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 हम्म। तो
किया किया का बेस्ट है पीछे से, इस वजह से।
हम्म हम्म। तो ये चीज़ जो बोली है ये भैया के पर्सनल ओपिनियन है। वहीं पर बहुत सारे लोग ऐसे जिनको खास करके मतलब पीछे का लुक ज़्यादा अट्रैक्टिव बहुत से लोगों को लगता है, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन हर एक चीज़ पे। तो आपने इससे कोई ट्रिप वगैरह, कोई ऐसे ऑफ रोडिंग वगैरह करी है?
अभी तक नहीं की है, मुझे टाइम भी नहीं मिला। इसके अलावा अभी तक मैं कहीं भी गया हूँ तो स्विफ्ट ले जाता हूँ, क्योंकि मैं अकेला या दो जने जाते हैं, इसलिए फैमिली वगैरह जाती है तो मैं कोटा तक गया हूँ अभी तक बस।
हम्म हम्म हम्म।
इसके अलावा जैसे कि यहाँ सौ किलोमीटर ट्रेवल किया इस गाड़ी को, ज़्यादा नहीं।
तो हम्म अच्छा अच्छा, ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो उस टाइम पे ऐसे हाई स्पीड्स वगैरह करी हो?
हाई स्पीड तो मैंने इसको 120 किलोमीटर चलाई है बस, वन ट्वेंटी।
वन ट्वेंटी वन ट्वेंटी पे कैसा आपको फील आया इसको चला के?
बहुत शानदार, मतलब कि लग रहा है कि हाँ भाई कोई बड़ी गाड़ी चला रहे हैं, जैसे कि फॉर्चूनर वगैरह, ऐसा लगता है, अंदर से ऊंचे बैठे हैं गाड़ी के अंदर।
हम्म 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 हम्म। तो इंटीरियर में बैठती सबसे पहले देखते हैं इसकी इंजन नॉइज़, क्योंकि hyundai के ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा साइलेंट होते हैं। तो आप लोगों को मैं इसकी इंजन नॉइज़ सुना देता हूँ एक बार। ये रहा माइक, तो आप इंजन नॉइज़ आपको बिल्कुल सुनाई नहीं देगी, बहुत हल्की सी वाइब्रेशन से आपको पता चलेगा कि गाड़ी स्टार्ट है। बहुत हल्की सी वाइब्रेशन, देखो मेरा हाथ अगर आप ध्यान से देख पाओ, बहुत हल्की सी वाइब्रेशन से आपको पता चलेगा गाड़ी स्टार्ट है। एंड अगर मैं ये मिरर यहाँ पर बंद कर देता हूँ तो इंजन नॉइज़ बिल्कुल ही मामूली हो गई, बिल्कुल मामूली इंजन नॉइज़ होगी।
बिल्कुल।
तो ये एक खास चीज़ है hyundai creta में। बाकी बैठने के बाद में आपको फील काफ़ी बढ़िया आएगा, आपको लगेगा कि आप एक एसयूवी में बैठे हो, ऊंची गाड़ी में बैठे हो, आप रोड को काफ़ी अच्छे तरीके से सामने देख सकते हो, आपकी ड्राइविंग जो क्वालिटी है वो काफ़ी बेहतर यहाँ पर हो जाती है hyundai creta में बैठने के बाद में। अब जैसे कि ये स्टीयरिंग व्हील अपने को यहाँ पर सिर्फ टिल्ट एडजस्टेबल मिलता होगा, आई होप टेलीस्कोपिंग इन्होंने नहीं दिया है इस वेरिएंट में, and fully digital instrument cluster भी इन्होंने नहीं दिया है, अगर मैं आपको ये दिखाऊँ तो। तो आपने आ, सचिन भाई यही वाला वेरिएंट क्यों लिया? मतलब आप या तो एक्सी लेके उसमें अपने हिसाब से चीज़ चेंज करा सकते थे, या इससे ऊपर मतलब कुछ ऐसा
हमें इस मॉडल में जो हमें चाहिए था वो सब कुछ मिल चुका था।
बेसिक बेसिक मतलब सारी चीज़ें मिल गई है।
हाँ हाँ, जैसे कि हमें कंपनी का म्यूज़िक सिस्टम चाहिए था वो हमें मिल गया था।
हम्म।
इसके अलावा स्टीयरिंग पे जो इस टाइप ये आते हैं बटन वगैरह जो म्यूज़िक सिस्टम से कनेक्ट होते हैं, ये भी मिल गए थे।
हम्म।
बेस मॉडल में ये भी नहीं आ रहे हैं।
हम्म।
इसके अलावा टायर प्रेशर मॉनिटर आ गया था इसमें, और आर्मरेस्ट तो खैर बेस में भी आता है।
हम्म। हम्म।
बट अच्छा है, मतलब ये लुक हमें बहुत ये वाला ई एक्स मॉडल हमें बिल्कुल पसंद था।
और यहाँ पर जो है इन्होंने हेलोजन दिए,
और इसमें ये भी आया सन ग्लास होल्डर भी इसमें आया, ई मॉडल में नहीं आता, बेस मॉडल में नहीं आता।
सन ग्लास होल्डर बेस में नहीं था।
इस गाड़ी में वैसे तो लगभग लगभग सब ठीक है, बट इसमें जो ये म्यूज़िक सिस्टम है ये भी टॉप मॉडल का ही आना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
अब इन्होंने ये अलग से बनाया है, जो तीन एस मॉडल में भी यही वाला आता है म्यूज़िक सिस्टम, उसमें कैमरा उसमें आता है, इसमें हमें कैम कैमरा बाहर से लगाना पड़ा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी इनको कैमरा भी देना चाहिए था इसमें, इस मॉडल में भी बैक कैमरा जो आता है वो इस मॉडल में नहीं दिया गया,
हम्म। हम्म। तो कैमरा आपने जो बाहर से लगवाया है तो उस कैमरे की क्वालिटी हम यहाँ पर देख लेते हैं।
बाहर से लगवाया।
और इसके बाद में इसका DRVM फीचर ये ऐसे काम नहीं करेगा, है ना?
हाँ, ये इससे काम नहीं करेगा।
तो रिवर्स गियर लगाना पड़ेगा। रिवर्स गियर के लिए अपने को ये डीजल में है तो ये ऊपर करके ऐसे लगाना पड़ेगा।
हाँ हाँ
एंड क्वालिटी आप देख सकते हो, कैमरे की क्वालिटी आप देख सकते हो। एंड ये मूवेबल है, है ना?
हाँ
जब स्टीयरिंग मूव करोगे तो ये जो है लाइंस आपकी मूव होगी।
बिल्कुल नहीं होगा।
तो कैमरा कितने का जो है आपका लगभग पड़ा एक्स्ट्रा?
मेरा कैमरा तीन हज़ार का पड़ गया।
तीन हज़ार रुपये का।
बिल्कुल।
और इसके अलावा ये सीट कवर्स भी आपने लगवाए हैं, इनकी क्या कॉस्टिंग आई है?
सीट कवर से बाहर से लगा। इनकी कॉस्टिंग आई है पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हज़ार रुपये में सिर्फ सीट कवर्स।
सीट कवर
तो बहुत महंगे सीट कवर जो है हमारे भैया ने यहाँ पे लगवाए हैं, टॉप मॉडल के।
ये टॉप मॉडल के थे। हाँ,
हाँ, तो सारी जो है वो प्रीमियमनेस वो फील लेने के लिए आपने
अभी इसमें मैं ट्रियो हेडलाइट्स भी ऐड करवाऊँगा।
हम्म वो
वो बस टाइम नहीं मिल रहा है, बस वो जयपुर ही मिलेगी।
हम्म
मैं कोटा में भी पूछ लिया, वहाँ भी नहीं है। उनकी कॉस्ट है वो पड़ेगी पैंतीस हज़ार कुछ की पड़ेगी।
बिल्कुल पैंतीस हज़ार के आसपास की आपकी वो पड़ेगी।
बिल्कुल पड़ेगी।
चलिए ठीक है,
मुझे ट्रियो लाइट्स भी इसमें ऐड करवानी है, मतलब बिल्कुल बहुत शानदार, उससे लुक ही अलग आता है गाड़ी का।
वो अच्छी लगती है मतलब ऐसे। हाँ वो तो वही टॉप मॉडल वाली सारी चीज़ें जो है भैया चाह रहे हैं, और अभी तो गाड़ी जस्ट नई नई इन्होंने ली ही है।
बिल्कुल
तो बेसिकली पंद्रह लाख रुपए लगा के आप सेटिस्फाइड हो इस गाड़ी से।
बिल्कुल सेटिस्फाइड।
बाकी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो फ़िलहाल नए नए फीचर्स creta में आते रहते हैं, सेल्टोस में भी आते रहते हैं। फीचर वाइज बात करें तो आपको सेल्टोस में कुछ ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं। कॉस्ट कटिंग दोनों कंपनी करती है। अब hyundai धीरे धीरे करके फीचर्स को जो है हटाने लग रही है, निकालने लग रही है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो निकाल दी है।
हाँ।
पहले इस वेरिएंट में भी काफ़ी सारी चीज़ें आती थी, बट अब उन्होंने कम कर दिया है।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा ऑफ रोडिंग आपने करी नहीं है, है ना?
नहीं करी।
तो ये ब्रांड न्यू गाड़ी है भाई, पंद्रह लाख रुपए में जो है भैया ने ली है।
बिल्कुल।
एंड वो भी आप लगभग चौदह लाख चालीस हज़ार, साढ़े चौदह लाख के आसपास आपको ये गाड़ी मिल जाती, बट इन्होंने इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें लगवाई है, alloy wheels and tyres.
मिल जाती है। बिल्कुल एल एल हाँ टायर
Alloy wheel tyre ये चीज़ें भैया ने अलग से कराई, और कुछ ऐसा कराया
बस बाकी कंपनी से एलोविल डलवाया हमने केवल।
बस। हम्म
जो कंपनी से एलोविल था डायमंड कट वाला आता है टॉप मॉडल का, वो वाला एलोविल हमने इसमें ऐड करवाया है।
हम्म हम्म।
इसके अलावा हमने बाकी चीज़ें बाहर से लगाना।
तो क्या वैसे आपके फिर जो वे टायर्स होंगे वही टायर्स आपने टायर चेंज कराए हैं, तो क्या प्राइसिंग पड़ी, क्या रहा जो?
हाँ बिल्कुल। वो टायर ओनली टायर्स कटाए हैं, बाकी जो उसके अंदर की वो जो रहती है व्हील्स, वो उसको क्या बोलते हैं, रिम रिम रिम, बिल्कुल रिम हमने हमारे पास ही रखी है, घर पे पड़ी है, बाकी बस टायर ही कटवाया, नहीं करवाई एक्सचेंज, क्योंकि वो रिम एक एक हज़ार में काट रहे थे, हमने कहा रहने दो फिर उसको।
हम्म। रिम तो नहीं होती, रिम ही होती है। रिम आपने अच्छा एक्सचेंज नहीं कराए? अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ सही बात है, कोई ज़्यादा इसमें फ़र्क आता नहीं।
हाँ
तो चलो आपने ये चेंज करा लिया, कितना कॉस्टिंग एक्स्ट्रा पड़ी थी आपको वो कटवाने के बाद में?
ये पचपन हज़ार के पड़ चुके थे एलाई व्हील, बत्तीस हज़ार का एलाई व्हील आता है, टायर अलग से आते हैं।
हम्म। अच्छा, पच्चीस हज़ार रुपये के खाली Alloy Wheels, बत्तीस हज़ार के खाली Alloy Wheels, और बाकी टोटल कटवा के आपको टायर्स वगैरह पचपन हज़ार रुपये में पड़ेगा।
हाँ बत्तीस हज़ार आते हैं इसके। हाँ पचपन हज़ार के पड़े।
और अगर पूरा अलग ही लेते, खाली अपना ना कटवाते तो कितने में पड़ जाता अगर किसी को कराना हो तो, किसी को Alloy व्हील चेंज कराने हो तो?
ये अगर अलग से आपको करवाने हो तो ये सत्तर पचहत्तर हज़ार के पड़ेंगे।
तो सत्तर से पचहत्तर हज़ार रुपये खर्चा है भाई Alloy Wheels में, अगर आपको अपनी गाड़ी में अपडेट करानी हो, स्टील रिम से आपको Alloy Wheels में जाना हो। बाकी एक्सपीरियंस भैया का बहुत बढ़िया रहा है एंड मैंने भी गाड़ी चला के देखी है। आप सभी लोगों को पता है कि गाड़ी डेफिनेटली बहुत बढ़िया है हर एक तरीके से, एंड इस पर वेटिंग भी काफ़ी लंबी है, भैया को खुद छः महीने वेट करके मिली है, जो कि मैं बोलूँगा कि आज के हिसाब से जल्दी मिल गई है आपको।
बिल्कुल।
एंड वो भी इस कलर में तो बहुत ज़्यादा डिमांड है भाई इस गाड़ी की। और कोई ऐसी चीज़ जो आप हमारे लोगों को बताना चाहते हो, उनको शेयर करना चाहते हो, अगर ये इस सेगमेंट में किसी गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं
ये गाड़ी बहुत अच्छी है, इसका मार्केट भी अच्छा है, इसकी मार्केट वैल्यू भी है।
तो? हम्म। हम्म।
कल को हम इसको सेल करते हैं तो अच्छी रेट भी मिल जाएगी, अच्छी डिमांड है इस गाड़ी की।
हम्म।
और इसके अलावा creta सेकंड हैंड भी बहुत मुश्किल से मिलती है गाड़ी।
सही बात है। ब्लैक कलर में तो भाई मुश्किल ही मिलती है, तो रीसेलिंग वैल्यू भी आपको इस गाड़ी के यहाँ पर अच्छी मिलने वाली है।
ब्लैक कलर तो बहुत मुश्किल है सर। हाँ बिल्कुल।
अभी भैया ने काफ़ी कम ये गाड़ी चलाई, जब भैया के दस हज़ार बीस हज़ार किलोमीटर हो जाएंगे तब जो है भैया के साथ में हम वापस से रिव्यू करेंगे एंड सारा इसका सर्विस कॉस्ट, मेंटेनेंस कॉस्ट वगैरह सारी चीज़ें। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर इस तरीके से वीडियो में। धन्यवाद।